मेरे प्रिय दोस्तों, हमारी एनसीईआरटी क्लास सिक्स ज्योग्राफी के पाँच टॉपिक कंप्लीट हो चुके हैं और आज का टॉपिक है पृथ्वी के प्रमुख स्तर रूप, जो चैप्टर नंबर सिक्स है। तो आप लोग देख सकते हैं चैप्टर आपके सामने है। तो पृथ्वी के प्रमुख स्तर रूप, तो major landforms of the earth. तो पृथ्वी पर जो रिलीफ हैं, तो पृथ्वी पर तीन प्रकार के रिलीफ पाए जाते हैं। तो फर्स्ट जो रिलीफ है वो महाद्वीप, महासागर, और द्वितीय रिलीफ है पर्वत, पठार और मैदान के रूप में मिलते हैं, और तृतीय रिलीफ है जो नदियों के द्वारा, हिमानी के द्वारा, पर हिमानी के द्वारा, कास्ट के द्वारा या आपके पवन के द्वारा जो स्थलाकृतियाँ बनती हैं वही आपके स्तर रूप में डिनोट होती हैं। क्लियर फ्रेंड्स, तो आप लोग इसमें देख सकते हैं कि यहाँ पर आपका क्या है, ये ग्लेशियर शो कर रहा है, इधर आपका क्या है ओशियन, और पूरा क्या है ये लिथोस्फीयर। तो ये आपके क्या है पहाड़, और ये पठार, और ये आपका क्या है मैदानी इलाका है ग्रीन। तो इस तरह से ये यहाँ पर क्या है रिप्रेजेंट किया गया है। तो आप देख सकते हैं जो पृथ्वी के प्रमुख स्तर रूप हैं, तो हम देख सकते देखते हैं कि पृथ्वी जो एक समान तो नहीं है, पृथ्वी अनगणित प्रकार के स्तर रूप हैं। कहीं स्तर मंडल के कहीं भाग ऊंचा है, कहीं भाग नीचा है। जिस तरह से देखते हैं कि हिमालय पर्वत की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर एशिया महाद्वीप स्थित है, और सबसे गहरा गर्त मैरियाना ट्रेंच जो आपका ग्यारह हज़ार बाईस मीटर गहरा है, जो फिलीपींस के प्रशांत महासागर में पूर्व में स्थित है। क्लियर? तो इसी का हम अभी अध्ययन करेंगे। तो इस तरह से ये सारा दे रखा है। तो पर्वत किसे कहते हैं, पठार किसे कहते हैं। पर्वत जिसकी ऊंच चोटी होती है उसे पर्वत कहा जाता है, और जिसकी चोटी नहीं होती है और सपाट होता है उसे पठार के नाम से जाना जाता है। जिसकी ऊंचाई 600 मीटर होती है और ये 600 मीटर से अधिक ऊंचे होते हैं उन्हें पर्वत के नाम से जाना जाता है। क्लियर? अब देखते हैं दूसरा बाह्य जो प्रक्रिया है, यहाँ पर जो टूटने की प्रक्रिया होती है पृथ्वी की सतह पर टूटकर जो घिस जाने से अपरदन अपरदन क्रिया द्वारा ही सतह नीचे हो जाती है, निक्षेपण की प्रक्रिया द्वारा ही इनका फिर से निर्माण होता है। ये दो प्रकार प्रक्रिया हैं, इसमें से जो इरोजनल और डिपोजिशनल प्रोसेस होती है। ये जो इरोजनल प्रोसेस होती है नदी यानी आपके रिवर्स, इसके बाद विंड्स होती है, ग्लेशियर होता है, सब ग्लेशियर होता है, और इसके बाद हमारे मरीन्स होती हैं, उसके द्वारा ही नमी स्थलाकृतियों का निर्माण होता है। क्लियर? तो आप देख सकते हैं जो भाई हमारे अपरदन निक्षेपण, जिस तरह से जब नदी आपके किसी ग्लेशियर से निकलती है तो जिस तरह से ये नदी का निर्माण होता है तो यहाँ पर क्या एक आकृति बनाएगी, आई आकारिक आकृति। फिर इसके बाद क्या है, जलप्रपात बनेंगे। जब इसके बाद बनता है वी आकारी आकृति, सरफेस बनता है। फिर इसके बाद आपके ढेर प्रकार की यहाँ पर क्या है स्थलाकृतियाँ बनती हैं, मोनाइड, ठीक है ना। अंतिम में एक प्रकार तट, प्राकृतिक तटबंध का निर्माण होता है और अंततः में एक डेल्टा का निर्माण करती है जो विश्व का सबसे बड़ा सुंदरबन डेल्टा मिलता है। क्लियर। तो इसी प्रकार से पवन भी अपना काम करती है। पवन ड्राई कांटर, छत्रकशिला, इसके बाद आपके जो आपके तिपशिला वगैरह होती हैं, ये सारे इसके किसके द्वारा होता है, पवन के द्वारा होता है। और हिमानी के द्वारा जो निर्माण होता है, युवाकारी घाटी, लटकती घाटी, हिमगहर, शार्क, केरी आदि का निर्माण किया जाता है। क्लियर। तो आप यहाँ देख सकते हैं जो हमारे क्या है, कुछ पर्वतों का जो निर्माण होता है, कुछ पर्वत बलित पर्वत होते हैं, कुछ पर्वत भ्रंशोत पर्वत होते हैं और कुछ पर्वत ज्वालामुखी से निर्मित होते हैं। तो पर्वतों का निर्माण अलग-अलग प्रकार से होता है। तो आप पृथ्वी पर जो असमानता दिखाई देती है तो कहीं पर कुछ आंतरिक फोर्स वर्क करते हैं और कहीं पर आपके बाह्य फोर्स भी टास्क करते हैं, एरोजेनेटिक एंड एक्सोजेनेटिक। क्लियर। तो आप यहाँ देख सकते हो कि सबसे बड़ा जो पर्वत है वो प्रशांत महासागर में, इसकी जो मानकी जो पर्वत है और इसकी जो आपकी ऊंचाई है वो दस हज़ार दो सौ पचास मीटर है। क्लियर। जो एवरेस्ट भी सबसे ऊंचा है। तो आप यहाँ देख सकते हैं, ये रखा है कि यहाँ पर आपको जो पर्वतों का जो निर्माण हो, पर्वत तीन प्रकार के होते हैं, बलित पर्वत, भ्रंशोत पर्वत और ज्वालामुखी पर्वत। हिमालय, आल्पस बलित पर्वत हैं, आपका हिमालय है, आल्पस है, सभी कैसे हैं, बलित पर्वत हैं जिनकी सतह उबड़ खाबड़ है, शिखर शंक्वाकार है। भारत की अरावली विश्व का सबसे प्राचीनतम पर्वत है। इसके अपरदन की प्रक्रिया के कारण ही यह श्रृंखला घिस गई है। और उत्तरी अमेरिका में अपलेशियन पर्वत है और रूस में आपका यूराल पर्वत जो गोलाकार दिखाई देते हैं, इनकी जो ऊंचाई है कम है। ये बहुत पुराने बलित पर्वत हैं। तो जब यह बड़ा भाग टूट जाता है तो ऊर्ध्वाधर रूप से विस्थापित हो जाता है, भ्रंशोत पर्वत कहलाते हैं। कोई बड़ा भाग है वो टूट करके अलग हो जाता है तो उसे क्या कहलाएंगे, भ्रंशोत पर्वत के नाम से जाना जाता है। ऊपरी उठे हुए खंडों को उत्खंड या हर्स्ट के नाम से भी जाना जाता है। मानो सपोज that इस तरह से आपकी कोई एक समतल प्रदेश है और इस तरह से ये दे रखा है, अगर ये वाला भाग टूट के अलग हो जाता है, ये अलग हो जाता है तो ये वाली चट्टान यूं ही खड़ी रहती है, तो एक किसका भ्रंशोत पर्वत का निर्माण होता है, हॉस्ट का पर्वत का निर्माण होता है। क्लियर। तो ये इसी तरह से यहाँ भ्रंशों से होकर के नदी आपकी प्रभावित होती है, जिस तरह से आपकी है नर्मदा नदी, ताप्ती नदी, दामोदर नदी, अगर विश्व परिप्रेक्ष्य में देखा जाए तो रान नदी, ठीक है ना। इस तरह से ये नदियाँ भ्रंशोत या भ्रंश होकर के प्रभावित होती हैं। तो राइन घाटी, वाजिद पर्वत, इस तरह से एटलस पर्वत दिया गया है जो ऐसे मानचित्र में उनकी स्थिति देखें और एक भू आकृति और उदाहरण को पता लगाएँ। ज्वालामुखी से कुछ निर्मित पर्वत हैं, जैसे अफ्रीका में माउंट किलिमंजारो है, जापान में आपका फ्यूजियामा है। उदाहरण के लिए इस ये पर्वत किस तरह से क्या बेनिफिट हो, एक बार हम आपको मैप में शो कराते हैं। जो आपके जो जितने भी आपके बलित पर्वत हैं, कुछ तो आपके महाद्वीप महाद्वीप की प्लेटों को टकराने से बने हैं। जिस तरह से मानो आपका क्या है, इंडियाना प्लेट है ये, और ये आपका यूरेशियन प्लेट है, और इसके इस प्लेट से ये प्लेट टकराई और इस टकराने से क्या है यहाँ पर ये मलबा क्या हुआ, आ, बलित हुआ, और बलित होने से यहाँ पर एक किसका निर्माण हुआ, एक हिमालय पर्वत का निर्माण हो जाता है। क्लियर। अब देखते हैं नेक्स्ट आपका जो है एंडीज है, रॉकीज है, आल्पस है, पेनाइज है, पेनिस है, एटलस पर्वत है, ड्रेकेंसबर्ग है। जिस तरह से दो प्लेट होती है, जो बड़ी प्लेट होती है वो क्या है, नीचे खिसकती है और उसको हल्की प्लेट नीचे खिसक जाती है और सबडक्शन होती है। क्लियर। तो जिस तरह से आप देखें ये आपका क्या है, दक्षिणी अमेरिका, ठीक है, और इस तरह से आपका फैला हुआ है ये, ये है आपकी उत्तरी अमेरिका। इस तरह से देखते हैं, आ, ये वाला इस तरह से ये क्षेत्र है, ये कैलिफोर्निया वाला क्षेत्र इस तरह से ये है। तो यहाँ पर एक पर्वत फैला हुआ है ये वाला, तो इसे कहते हैं बलित पर्वत। तो ये आपका कौन सा है, ज्वालामुखी पर्वत है, सॉरी, और ये आपका कौन सा है, एंड आपका एंडीज पर्वत, और ये रॉकी पर्वत है। ये कौन सा पर्वत है, ये रॉकी, और ये कौन सा है, एंडीज पर्वत है। तो एंडीज पर्वत कहाँ पर है, दक्षिण अमेरिका में, और रॉकी पर्वत आपका कहाँ पर है, ये उत्तरी अमेरिका में स्थित है। लेकिन यहाँ देखते हैं एक पर्वत है आपका वाजेस पर्वत है आपका, यहाँ पर एक एटलस पर्वत है, ड्रेकेंसबर्ग पर्वत है, एक है आपका ज्वालामुखी से निर्मित है किलिमंजारो, जापान में फ्यूजियामा है। क्लियर। तो इसे देखते हैं इस तरह से हमारे पर्वत हैं। जिस तरह से ये आपको क्या है, ये अफ्रीका महाद्वीप है, एक मिनट, ये अफ्रीका महाद्वीप, ये अफ्रीका महाद्वीप, और यहाँ पर क्या है, ये एटलस पर्वत है, क्या है ये, एटलस है। क्लियर, एटलस माउंटेन, क्लियर। और ये आपका यहाँ पर फैला हुआ है, ये कौन सा है आपका, ड्रेकेंसबर्ग है। कौन सा है ये, ड्रेकेंसबर्ग है। और ये वाला क्षेत्र है, ये वाला पर्वत फैला हुआ है, इसे कहते हैं किलिमंजारो। कौन सा है, किलिमंजारो है। क्लियर। तो इस तरह से ये फैला हुआ है। नेक्स्ट देखते हैं आपका आता है ए, आपका फ्यूजियामा। तो फ्यूजियामा आपको पड़ता है जिस तरह से जापान वाला क्षेत्र है, जिस तरह से ये देखेंगे ये आपका कौन सा है, होकैडो, फिर आएगा ये आपका होन्शू, फिर आएगा ये आपका होन्शू, ये यूशू, और ये आपका है शिकोकू। इस तरह से, इस तरह से है। तो यहाँ पर क्या है आपका फ्यूजियामा फ्यूजीयामा पर्वत है। क्लियर? और ये कौन सा क्षेत्र है आपका? जापान। क्लियर? तो इस तरह से है ये सारे पर्वत फैले हुए हैं। लेकिन ये पर्वत का बहुत लाभदायक होते हैं ये, और उधर से यूरेशिया से आने वाली जो ठंडी हवाएं होती हैं उसको रोकता है। जैसे हिमालय पर्वत है, एक प्रहरी के रूप में कार्य करता है, ठीक है ना। और इस तरह से हिमालयों से जलाशयों को, जल को लोगों को पहुंचाया जाता है। पर्वतों के जल उपयोग में सिंचाई और पनबिजली उत्पादन हो जाती है। नदी घाटियों, वेदिकाएँ, नदी विसर्प, वी आकारी घाटी, लटकती घाटी, आई आकारी घाटी, ये सारी विभिन्न प्रकार की यहाँ पर घाटियाँ मिलती हैं, चाहे आपकी हिमालय से निर्मित हो या आपकी नदी से निर्मित हो। क्लियर? तो इस तरह से यहाँ दे रखा है। तो आप इसमें देख सकते हैं ये पूरा एक क्षेत्र है, किससे घिरा हुआ है आपका, एक ग्लेशियर से घिरा हुआ क्षेत्र है ये। क्लियर? और ये आपका ये ज्वालामुखी पर ये एक आपका खेल का एक नाम बताएं, इसे कौन सा है, पैरा ग्लाइडिंग है, हैंग है, ग्लाइडिंग है। इस तरह से ये लोग जाते हैं और इसमें एंटरटेनमेंट करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं ज्वालामुखी। इस तरह से आपका ज्वालामुखी है जो आंतरिक क्रिया होती है, और आंतरिक क्रिया ज्वालामुखी इसका क्या है, ये मैग्मा चैम्बर है। और इस मैग्मा चैम्बर से जब फोर्स लगता है, रेडियो एक्टिव जब बाहर आते हैं तो ये काफ़ी फोर्स होता है, और इससे क्या है, ये सारा मलबा, ये मैग्मा किसके रूप में, लावा के रूप में पृथ्वी के ऊपर जमा होता है। इसी को हम क्या कहते हैं, लावा के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर एक नमीन मृदा का निर्माण होता है और एक क्रेटर झील का निर्माण भी होता है। क्लियर? तो इसे रखा है पठार। अब प्लेटू किसे कहते हैं, तो प्लेटू वही अभी हमने चर्चा की थी, जैसे क्या है ऊपर से पर्वत क्या है, इसकी ऊंची क्या है, इसकी चोट चोटी न हो, इसे से रखा हो तो इसे क्या कहना प्लेटू कहलाते हैं। ठीक है, ऊपर से तस्सीनुमा होता है और इसकी जो ऊंचाई होती है वो 600 मीटर तक होती है, इसी को हम प्लेटू के नाम से जाना जाता है। वो पठारी भाग है जो सपाट होता है, भूमि होती है, उसके आसपास का जो क्षेत्र होता है वो आपको क्या है, इस पर पूरी भाग मेज के समान सपाट होता है। किसी पठार के एक या एक से अधिक किनारों होते हैं जिनके ढाल खड़े होते हैं। पठारों की ऊंचाई प्राय कुछ सौ मीटर से लेकर के कई हज़ार मीटर तक हो सकती है। पर्वतों की तरह पठार भी ये नए पुराने हो सकते हैं। भारत में दक्कन पठार पुराने पठारों में से एक है। केन्या है, तंजानिया है, युगांडा है, पूरी अफ्रीका पठार, ऑस्ट्रेलिया का पठार, पश्चिमी पश्चिमी पठार हैं। इससे रखें तिब्बत का पठार <clears throat> जो विश्व का सबसे ऊंचा पठार है। क्लियर? यानी कि तिब्बत का जो पठार है विश्व का सबसे ऊंचा पठार है, जिसकी समतल से ऊंचाई है वो कहते हैं चार हज़ार से छः हज़ार मीटर है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सवाल ये पूछा गया है। तो पठार जो बहुत उपयोगी होते हैं क्योंकि यहाँ पर खनिजों की प्रचुरता होती है। यही कारण है कि विश्व में विश्व के बहुत से खनन क्षेत्र पठारी भागों में ही मिलते हैं। अफ्रीका का पठारी सोना, हीरा खनन आदि, छोटा भारत का छोटा नागपुर पठार लोहा, कोयला आदि मैंगनीज पाए जाते हैं। क्लियर फ्रेंड्स? तो आपको ये विशेष करके ध्यान देना है।
नेक्स्ट आता है आपका, आपके जो पठारों में क्या है तो बहुत से जलप्रपात हो सकते हैं और इसमें देखा है उत्तर भारत में जलप्रपात कम मिलते हैं, दक्षिण भारत में सबसे ज़्यादा जलप्रपात मिलते हैं क्योंकि यहाँ पर क्या है सब पठारी इलाका है, छोटा पठार, स्वर्णरेखा नदी तो हुंडू जलप्रपात है। इसके बाद देखेंगे आपको नर्मदा नदी, नर्मदा नदी पर आपका भेड़ाघाट जलप्रपात या धुआंधार जलप्रपात स्थित है। इसे देखेंगे आपके शरावती नदी है इधर से तो जोग जलप्रपात या आपका गरसोप्पा जलप्रपात या इंदिरा गांधी जलप्रपात के नाम से भी जाना जाता है। क्लियर। एक केम्प्टी फॉल है और कुंचिकल जलप्रपात है, ढेर सारे जलप्रपात हैं आपके, चुलिया विंशक है, ये सारे हैं। तो मैदान किसे कहते हैं? तो मैदान आप जानते हैं जो कि हमारे भूपटल पर क्या एक समतल होता है जो नदियों नदियों द्वारा या आपके जो जल जल लेके आती हैं अवसाद सेडिमेंट और जड़ों पंख जड़ों संख निक्षेपण क्रिया करके वह जमाव करती हैं तो नवीन मृदा का निर्माण होता है। क्लियर। तो देख सकते हैं आप कोई एक क्षेत्र है और यहाँ से कोई नदी निकलती है और यहाँ अपने साथ क्या है कंकड़ पत्थर बजरी और लेके चलती है और अपने इस तलछटों पर जमाव करती है तो नवी मृदा का निर्माण होता है। इसको भावर, खादर और तराई के नाम से भी जाना जाता है। क्लियर। तो इस तरह से मैदान समतल भूमि होती है, बहुत बड़ा भाग होता है जो समुद्र तल से 200 मीटर ऊंचाई पर होता है और ये मैदान काफ़ी समतल होते हैं, कुछ उर्मिल या तरंगित हो सकते हैं। अधिकांश मैदान नदियां और इसकी सहायक नदियां भी होती हैं और इस तरह से ये सारी फैली होती हैं। यहाँ पत्थर, बालू, सिल्ट वगैरह लेके आती हैं और ये जमाव करती हैं। सामान्यतः मैदान बहुत अधिक उपजाऊ होते हैं जो यहाँ परिवहन के साधन का निर्माण भी आसानी से किया जा सकता है और इसी क्षेत्र में सबसे ज़्यादा जनसंख्या निवास करती है। तो मैं आपको याद दिलाता हूँ 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के बहुत एक उपजाऊ भूखंड है जो सत्ताईस सौ वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। क्लियर। वो है आपका गंगा यमुना का दोआब क्षेत्र। गंगा यमुना का जो है आपका क्या है दोआब क्षेत्र है और इस क्षेत्र में सबसे अधिक क्या है यहाँ पर आपकी 40 प्रतिशत जनसंख्या भारत की निवास करती है। क्लियर। और 60 प्रतिशत जनसंख्या अदर स्टेटों और पर्वत पठार मैदानों में निवास करती है। क्लियर फ्रेंड, इसलिए आप समझ सकते हो कि ये बहुत मैदान बहुत उपजाऊ है क्योंकि यहाँ जीव का निर्भर जीवन दैनिक कृषि की जाती है, इसलिए यहाँ पर डेंसिटी भी अधिक मिलती है। जैसे से पश्चिम बंगाल, बिहार, केरल, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश और इसके बाद आपको मध्य प्रदेश आदि हैं। ठीक है, तमिलनाडु। इस तरह से यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें रखी हैं कि यहाँ स्वरूप के लोग लोग जब जब पॉपुलेशन बढ़ती जाती है तो एक सबसे बड़ी संख्या है पॉपुलेशन। पॉपुलेशन क्या करती है? पॉल्यूशन का निर्माण करती है।
गदमड़, कीचड़ वगैरह और ढेर सारे जो मृतक जीव जंतु हैं उसको क्या नदियों के द्वारा प्रभावित कर दिए जाते हैं और समुद्र जाकर जमा हो जाते हैं। और अब जो भी औद्योगिकरण है और उद्योगों से निकलने वाला जो भी अपशिष्ट पदार्थ है उसको भी कहाँ पर नदी और छोटे छोटे नालों के द्वारा बड़ी बड़ी नहरों में और के माध्यम से समुद्र तक पहुँचाया जाता है, जिससे क्या है हमारा पानी जो जल है कैसा हो रहा है, आपका पॉल्यूश पॉल्यूटेड हो रहा है और डायरेक्टली मानव जीवन पर प्रभाव पड़ रहा है। क्लियर? तो आप इस चित्र में के माध्यम से देख सकते हैं कि इस चित्र में बताया गया है कि यहाँ पर आपका क्या है, ये राजस्थान है। राजस्थान सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाता है कि इसका ऊँटों का, कैमल का प्रयोग किया जाता है। और ये आपको क्या है, समुद्र है। समुद्र सबसे ज़्यादा शिप जो मोट बोटर होती है, बोट होती है उसका यूज़ किया जाता है। और ये आपका क्या है, समुद्र तट है और ये बीच है और यहाँ पर लोग सबसे ज़्यादा टूरिस्ट भी लोग भी अधिक जाते हैं। और ये आपका पूरा है एवरग्रीन फॉरेस्ट है। तो इस तरह से ये सारी क्या है, वे विविधता मिलती है पृथ्वी पर। तो दोस्तों इस तरह से आप जब भी कभी मौका मिले राइडिंग करने का तो आप लोग ये वाला जो चित्र है आप देख सकते हैं, ये कौन सा है, आपका हिल्स एरिया है। और ये आपका आसाम का है जो क्या है, ये चाय को चुन रही हैं। और इस तरह से आपका जो भी हिल्स एरिया है ये पहाड़ों पर दिखाया गया है। और ये भी पूरा क्या है, चरवाहा है और अपने भेड़ बकरियों को चरा रहे हैं और इस तरह से ये राइडिंग कर रहे हैं। क्लियर? तो इस किसमें गंगा में हो सकते हैं। तो इस तरह से और ये वाला पूरा क्षेत्र है ग्लेशियर पड़ रहा है जिस तरह से जम्मू एंड कश्मीर की तरह। क्लियर? तो अब इसके बाद हमारे क्वेश्चन पुटअप होते हैं। अब हमने जितना अध्ययन किया अब उससे पता चलेगा हमें कितना तैयार हुआ या नहीं। तो इसे देखते हैं दोस्तों। फर्स्ट क्वेश्चन है, प्रमुख स्थल रूप कौन कौन से हैं? तो स्थल रूप बता सकते हो, पर्वत है, पठार है, मैदान है, ठीक है ना। पर्वत पठार में अंतर क्या है? पर्वत की चोटी होती है, पठार की चोटी नहीं होती है। नंबर थर्ड क्वेश्चन है, पर्वत के विभिन्न प्रकार कौन कौन से हैं? पर्वतों के विभिन्न प्रकार हैं, भ्रंशोत पर्वत है, ज्वालामुखी निर्मित पर्वत है, बलित पर्वत है आदि मिलते हैं। मनुष्यों के लिए पर्वत किस प्रकार उपयोगी हैं? यानी कि एशियाना से या आप यूरोप से आने वाली जो ठंडी ठंडी हवा होती है उसको एक प्रहरी रूप में रोकता है। दूसरी बात ये होती है कि ये वर्षा करने में सहायक होते हैं। तीसरी बात ये है कि पड़ोसी देशों से या राजनीतिक जो गतिविधियाँ होती हैं उसको क्या है, रोकने में सहायक होते हैं। नदियों द्वारा निर्मित मैदान सघन जनसंख्या वाले होते हैं क्योंकि यहाँ पर क्या है, उपजाऊ भूखंड होता है और उनको पीने के लिए पानी और रहने के लिए आवास की सुविधा होती है। पर्वतों में जनसंख्या कम क्यों रहती है? क्योंकि पर्वतों पर काफ़ी ऊंचा होता है, लैंडस्लाइड होने की संभावना अधिक रहती है, बादल फटने की संभावना अधिक रहती है, जैसे उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश आदि राज्य हैं। पर्वत पठार से भिन्न होते हैं। भिन्नता क्या होती है? ऊंचाई के आधार पर होता है। किसके आधार पर होता है? ये ऊंचाई के आधार पर होता है। हिमानी कहाँ पाई जाती है? तो आपको पता ही है, पर्वतों पर। दक्कन पठार कहाँ पर स्थित है? वो आपको कहाँ पर है? भारत में।
यांगत्से नदी कहाँ पर स्थित है? तो कहाँ पर है? चीन में। यूरोप की एक महत्वपूर्ण पर्वत श्रृंखला कौन सी है? आल्प्स। और इसके बाद आपके फिल इन द ब्लैंक आते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। तो समतल भूमि वाले विस्तृत क्षेत्र को क्या कहते हैं? उसे क्या कहलाएंगे? मैदान। इसके बाद आता है हिमालय और आल्प्स पर्वतों के उदाहरण हैं। तो ये आपके बलित पर्वत के उदाहरण हैं। क्षेत्र में खनिजों की प्रचुरता अधिक मिलती है। तो ये सारी प्रचुरता कहाँ मिलेगी? तो ये सबसे अधिक मिलती है पठारों पर। पर्वतों का एक क्रम है तो भ्रष्टुत पर्वत, बलित पर्वत और ज्वालामुखी निर्मित पर्वत। क्षेत्र कृषि के लिए सबसे अधिक उत्पादक क्षेत्र होते हैं तो वो ही होते हैं आपके अधिक उपजाऊ भूखंड, जैसे गंगा यमुना का द्वाब क्षेत्र, नील नदी का द्वाब क्षेत्र, मिसिसिपी, मिसौरी और इसके बाद दजला फरात आदि नदियों के जो द्वाब क्षेत्र हैं, यहाँ पर क्या है, जनसंख्या अधिक निवास भी करती है और खाद्य फसलें यहाँ पर उगाई जाती हैं। तो आप मानचित्र में इसको मैप के माध्यम से समझ सकते हैं कि आप देखेंगे हिमालय पर्वत कहाँ पर है, और इधर देखेंगे आपके रॉकीज, एंडीज और आपका तिब्बत का पठार कहाँ पर स्थित है। तो एक बार मैप में देखते हैं इस तरह से। तो ये आपका जम्मू एंड कश्मीर, और ये आपको कौन सा है, ट्रांस हिमालय, और ये आपका काराकोरम श्रेणी, और ये आपका महान हिमालय, और ये मध्य हिमालय, और ये आपकी कौन सी श्रेणी है, शिवालिक श्रेणी है। तो इस तरह से आपका हिमालय पर्वत है और ये किस तरह से बलित पर्वत के रूप में फैला हुआ है। क्लियर। अब देखते हैं रॉकीज। रॉकीज है आपका जम्मू यूएसए में। इस तरह से आपके मैक्सिको खाड़ी, फ्लोरिडा का क्षेत्र है। इसे जाएंगे तो ये वाली फंडी खाड़ी, हैलीफैक्स, ये क्वींसलैंड, इस तरह से जाते हैं तो ये हडसन खाड़ी, और इस तरह से ये अलास्का का क्षेत्र है। तो इस तरह जाएंगे ये आपकी कैलिफोर्निया और ये वाला। तो यहाँ पर एक पर्वत फैला हुआ है, ये पर्वत को कहते हैं रॉकीज पर्वत। तो ये कौन सा क्षेत्र है, यूएसए। तो क्लियर ये हो गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं एंडीज। तो एंडीज जो पर्वत है आपका दक्षिणी अमेरिका में फैला हुआ है। कहाँ पर? दक्षिणी अमेरिका। तो इस तरह से ये वाला क्षेत्र है, तो आप इस तरह से देख सकते हैं। तो ये वाला इस तरह से फैला हुआ है, तो ये वाला क्षेत्र है, ये पर्वत फैला हुआ है। तो ये कौन सा है? एंडीज पर्वत है। ये कौन सा है? साउथ अमेरिका है। क्लियर। नेक्स्ट देखते हैं तिब्बत का पठार। तो तिब्बत का जो पठार है आपका, जिस तरह से आपका ये वाला क्षेत्र है इंडिया वाला, इस तरह से ये वाला, तो यहाँ पर ये फैला हुआ है तिब्बत का पठार। कौन सा है आपका? तिब्बत प्लेटू है।
क्लियर? तो इस तरह से ये सारी चीज़ें हैं, तो आपको क्लियर हो गया होगा। तो मेरे प्रिय दोस्तों, आज हमारे छः चैप्टर कंप्लीट होते हैं एन सी ई आर टी सिक्स के। इस तरह से हमारे कंटिन्यू चलते रहेंगे, तो आप इसका कंटिन्यू अध्ययन करते रहें जिससे आपके कंसेप्ट क्लियर हो जाए। आने वाली जो हमारी जो एन सी ई आर टी सेवन की है उसमें भी और क्लियर होंगे। इसके बाद एट्थ, नाइन्थ और टेंथ, इलेवेंथ तक पहुँचेंगे तो हमारा कंसेप्ट ज्योग्राफी का टॉपिक अच्छी तरह से हमारा प्रिपेयर हो जाएगा, कोई दिक्कत भी नहीं रहेगी। क्लियर दोस्तों? तो इसी के साथ हम वीडियो फिनिश करते हैं। अगर वीडियो पसंद आए उसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत। अरे चूतिया पर यार।